मैं मनीष स्वागत करता हूं आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जो सी एच एस एल का रॉ मार्क्स आया है और जो कट ऑफ आए हैं उसको एनालाइज करके अपन आज बात करने वाले हैं rrc group d और RRB ntpc में कितना कट ऑफ जा सकता है और कैसे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। देखिए, जो सी एच एस एल का कट ऑफ है उसको देख के घबराने वाली बात नहीं है, क्योंकि आपने प्रॉपर एनालाइज नहीं किया है, इसलिए आपको लग रहा होगा कि 170-80 गया कट ऑफ। मैं आपको जिस तरीके से समझाने वाला हूं आज आपको एक प्रूफ के तौर पे, वो अगर आप समझ लेंगे तो आप एकदम से इत्मीनान से, तसल्ली से आप प्रिपरेशन करेंगे, ठीक है। यानी कि आपको घबराने की बात नहीं है, आप अभी भी रेंज में बने हुए हैं, आपका सिलेक्शन होगा। कैसे होगा ये अभी हम इसके कट ऑफ को एनालाइज करके आपको बताएंगे कि ntpc में कट ऑफ क्या जा सकता है, rrc group d में कट ऑफ क्या जा सकता है। देखिए, अगर हम स्कोर की बात करें तो यहाँ पे देखिएगा कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी कि मैथ्स में इनके 50 में 50 आए हैं, जनरल इंटेलिजेंस यानी कि जो रीजनिंग है उसमें 50 में 50 आए हैं, इंग्लिश में 35 आए हैं, लेकिन जनरल अवेयरनेस में 10 आए हैं। कहने का मतलब कि जनरल अवेयरनेस एक ऐसा टॉपिक है जो कि हमेशा टफ होता है और आ, जो टॉपिक है उसके रिस्पेक्ट में, क्योंकि इसमें क्या होता है कि ये अथाह है, सागर है, इसमें आप कितना भी डुबकी लगाएंगे लगेगा कि आप कब ने, आप कभी मतलब कि पूर्ण तरीके से पढ़ाई की नहीं है। तो आप हालांकि इनका सिलेक्शन हो गया, देखिए 165 इनका फाइनल स्कोर है नॉर्मलाइजेशन, लेकिन रॉ मार्क्स कितना 145 है। कहने का मतलब 20 मार्क्स नॉर्मलाइज हो रहे हैं, इसकी वजह से इनका जो है, हालांकि इनका अगर हम बात करें सिलेक्शन 157 में ही सिलेक्शन हो रहा है और इनका 65 आया, यानी कि 140 में ही इनका सिलेक्शन हो रहा था। तो चालीस, 140 नंबर ला रहे हैं कितना में, 200 में तो सिलेक्शन हो रहा है। तो 200 में 140 ला रहे हैं तो कितना हो गया, 70%। 70% में ये 44,000 के अंदर यानी कि 42-44 होता है हज़ार के अंदर आ रहे हैं। तो आ, आपके ntpc में भी लगभग 40,000 के रिजल्ट देंगे। फाइनल रिजल्ट की मैं बात कर रहा हूँ, सी बी टी 2 के बाद जब आपका सिलेक्शन होगा, अभी तो 7 लाख देंगे, तो उसमें आने के लिए आपको कम से कम 70 नंबर चाहिए, ठीक है, 70 यहाँ पे इसके अनुसार, लेकिन वहाँ पे आपको 70 भी नहीं चाहिए, उससे कम में भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो आपका जनरल अवेयरनेस होगा वो ज़्यादा पूछे जाएंगे, और ज़्यादा पूछे जाएंगे तो आपका कट ऑफ है ओबियस है नीचे गिरेगा। और भी हम आ, देख लेते हैं, देखिएगा यहाँ पे भी इनका लगभग 20 के तकरीबन में, और जनरल अवेयरनेस में देखें तो सबसे कम नंबर जनरल में ही आया है, बाकी सब में तो अच्छा नंबर आया है। इसमें भी देखें तो इनका जनरल अवेयरनेस में 11 आया है, बाकी सब में देखिए एक में तो 100 में 100 कर दिए, यानी कि 100% 50 में 50 कर लिए मैथ्स में। तो कहने का मतलब और भी आपको रिजल्ट दिखा रहे हैं, देखिएगा जनरल अवेयरनेस में 22 है, बाकी सब में देखिए मैथ्स और रीजनिंग में 45 45 कर रहे हैं, यानी दुगना दुगना कर रहे हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जो जनरल अवेयरनेस है वो आपके नंबर को घटाता है। और rrc group d की बात करें या RRB ntpc की बात करें, RRB ntpc के पीटी की बात करें तो 40% आपके जीके ही पूछे जा रहे हैं। उसी तरीके से rrc group d में भी लगभग आप समझ सकते हो कि उसमें जो परसेंटेज ऑफ जीके है वो ज़्यादा ही है, जीके जीएस जो भी साइंस कर सकते हैं। तो इसकी वजह से जब इसमें आप 70 नंबर लाते हैं तो आप चालीस चौवालीस हज़ार में आ जाते हैं। तो rrc group d में तो 1 लाख वैकेंसी है भाई। उसके बाद आपके जो ntpc है उसमें भी 40-42 के तकरीबन रिजल्ट देंगे अगर फाइनल सिलेक्शन की बात करें तो। सिलेक्शन होने के लिए ऐसा नहीं है कि आपको एकदम से 30 मार्क खान 90 95 अगर आपका सही होगा तभी होगा। जनरल बच्चे का ही सिलेक्शन होगा, यानी कि एवरेज बच्चे का ही सिलेक्शन होगा। टॉपर का तो होता ही है, लेकिन एवरेज बच्चों का भी सिलेक्शन होगा। कहने का मतलब ये है, अगर हम पीटी के रिस्पेक्ट में बात करें कि जो आपका ntpc का पीटी है उसमें जो मैं बता रहा हूँ ना 65 जो नंबर है हाईएस्ट मैं बता रहा हूँ, अगर रॉ नंबर 65 ला रहे हैं, मुझे तो लग रहा है कि अंठावन के ऊपर जिनका भी स्कोर है, अंठावन संतावन के ऊपर जिनका भी स्कोर है ना, 100% आप लिख के ले लो, उनका सिलेक्शन होगा पीटी में, क्योंकि 7 लाख आपके रिजल्ट आएंगे। ये नॉर्मलाइजेशन 180 85 जा रहा है, उससे आपको मतलब नहीं है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि सभी के नॉर्मलाइजेशन लगभग 20 नंबर बढ़ रहे हैं। तो आप देखिए ना रॉ मार्क्स कितने आ रहे हैं, सत्तर के सत्तर परसेंट के तकरीबन रॉ मार्क्स आ रहे हैं, तब वो चालीस चौवालीस हज़ार में आ रहा है। और अगर आप rrc group d की बात करें तो 1 लाख वैकेंसी है, तो उसमें 70% नहीं जाएगा, उसमें कितना जाएगा, 60% के अराउंड। यानी कि rrc group d में सिलेक्शन आपको लेना है तो 60 नंबर भी लाएंगे तो हो जाएगा, क्योंकि उसमें जीके का परसेंटेज बढ़ जाएगा। और जैसे ही जीके का परसेंटेज बढ़ जाएगा आपका जो आ, स्कोर है वो कम जाएगा, क्योंकि देख रहे हैं भाई साहब 50 में 50 ला रहे हैं, लेकिन अगर जीके में जाएँ तो 11-12 आ रहा है उन्हीं बच्चे का। तो आप समझ सकते हैं इंटेलिजेंट होना अलग बात है, लेकिन हर एक विषय में इंटेलिजेंट होना मैटर करता है ना भाई। आप देख रहे हैं कि कोई मैथ्स में 50 ला रहा है लेकिन जीके में 11 ला रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि एवरेज बच्चे से भी उनका जो जीके है वो कमजोर है। तो इस रिस्पेक्ट में बात करें कि जो आपका ntpc का जो कट ऑफ है, एक फाइनल कंक्लूजन मैं निकाल दूं इस डेटा का कि आपका पीटी में ntpc का कट ऑफ 65 के नीचे ही रहेगा, मुझे लग रहा है अंठावन से 65 के बीच रहेगा, ठीक है। मेंस की हम बाद में बात करेंगे। और rrc group d में आपका जो सिलेक्शन होगा, यानी कि जॉब मिलेगा, ये नहीं कि पीटी के लिए बुलाया जाएगा, जो फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट है वो तो कम ही नंबर पे बुलाया जाएगा। अगर आप 60 से 61 नंबर लाते हैं तो आपका जॉब का एक सिक्योर पोजीशन मिल जाएगा, ठीक है। कहने का मतलब ये है। तो आ, ये प्रॉपर आंकड़ा को आप ध्यान में रखिए कि आपको आ, मतलब कि इसका मतलब ये नहीं है कि अगर कम कट ऑफ जाएगा ntpc या rrc group d में तो आपका तैयारी थोड़ा लेज हो लेजी हो जाएगा। नहीं, आप हमेशा कंटिन्यूअस प्रोसेस में रखिए, आप जितना मेहनत कर रहे हैं बस उसी को कंटिन्यूअस रखिए, ज़्यादा बर्डन लेने की आवश्यकता नहीं है। एसएससी का जो रिजल्ट है उसको देख के आप घबराइए नहीं, क्योंकि इसको अच्छे से आपने एनालाइज नहीं किया, बस खाली कट ऑफ हाई गया कट ऑफ हाई गया करके रोना रो रहे होंगे। तो आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो मिलता है, तब तक के लिए धन्यवाद।